नमस्कार दोसों आप शिबी का बहुत बहुत श्वागते दोसों आप शिबी को बता दें कि जिस शमय का आपको था इंतजार वह श्य में आ गया है जिसके लिए आप बेशबरीश इंतजार कर रहे थे दोसों वह पल अब आप शिबी के जुनकाल में आ चुका है दोसों कल से आप शिवी के जुनकाल की एक नई जीवन की शुरुआत होने वाली है यूँ कहें जिनके लिए आप इतने दिनोशी तड़प रहे थे दोसों अब वो शमय शुरू होने वाले हैं जेह दोसों, हम आप शिवी को बता दें कि अब आपके मेहनत का अफल मिलेगा, पर दोसों कल शिवी का जीवन बिल्कुल ही शोने पे शुवागा वाले कारीशी इस्तदी होगी, जेह दोसों कल शिवी के जुंकाल में आपको वो खुशिया मिलने वाली है, जिनें पाने के लि विडियो को आप भूल करी मिश्मत कीजिएगा क्यों दोस्तों कल शी आप शीब को परने जुंकाल में कुछ मैत्पुन बातों का भी धियान रखना बेहद्य आउश्चक जिया दोस्तों इसलिए आज का यह विडियो आप शिवी के लिए बेहद यह खास है यह इसकी करने की वो आने वाला पूरा जीवन फर फस्ताएगा जिए दोस्तों हम आप शबी को बता दें आज की वीडियो में कुछ ऐसे विशेश बातें बताने वाले हैं जो कि दोस्तों आज से आपको पने जुनकाल में याद रखने हैं दोस्तों ध्यान रहें यह बातें अगर आप भूलत कि दोस्तों आज की वीडियो में हम जो बात बताने वाले हैं जो शावधानी जो खुशकवरी बताने वाले हैं और जो उपाई बताने वाले हैं दोस्तों आज से आने वाले तिन सो पेंशर दिनों तक आप श्रुब की जुनकाल में बिलकुली वर्दान श्रावित होने वा किश्ट को क्या दे जब देते हैं तो दोसनों बश लोग आज से चकित हो जाते हैं और जो झलनेवाले होते हैं तो इनके हो सी उढ़ जाते हैं पर दोसूं कुछ ऐसे चमतकारी घटना है अभाप की जूनकाल में होने वाले नहीं अप करें शबी को बारा बजेश ये आप शवी के जुनकाल में माभवानी परवेश करने वाली है और आप शवी के जुनकाल में आपके शोचेवे शपने को पूरा करने वाली है जुनकाल में जो बड़ी गलती आपने किया है दोस्तों उनसे भी आपको अब अवगत होना होगा उन्हें भी कुछ कवरी मिलेंगी किंगिन चित्रों को लेकर आपको इशावधन नहीं होगा और कौन-कौन शे बड़े कारे जो यश में आपके पूरी होकर रहेंगे इन शबी की विस्तिति जानकार देंगे जो की गरहों की गोशर पर राधारित है दोस्तों इन्हें अंत तक देखना अ जै मा भावानी जरूर लिखेगा माताब भावानी का श मशरुआद आप शवी को प्राप्त होगा जी उनकाल में खूषियों की किलकार गुल जजेगी कभी दुख 10 तक नहीं देगा जे दोस्तों तो दोस्तों जरूर लिखेगा और यदि आप शेनल पर विन नहे हैं तो मा भवानी के एक बहुत प्रे- निराश नहीं पिछार्षे सच्छ सोच कर अंपने माश्री प्रातना करने लगे कि हे मां, हे मभवानी, आकिर हमारे जुनकाल में इतने दुख क्यों है और दोसों उनकी हिर्दे रूपी प्रातनाशे, मभवानी बहुत यदा परिशन हुई और उनके समक्ष परकट होकर उनसे पूछा कि आकिर क्या परिशानी है तो उनके मन में यह शवाल उड़ता है, कि हे मां, अगर इश्वर सचीता नंद है, जो खुद सत्चीत और आनंद से बना है तो शुनसार में इतना दुख क्यों है, क्या यहां शिर्प शुक ही शुक नहीं हो शकता यह शवाल हुआ माभवानी से पूछते ही माभवानी उन्हें कुछ कहने शी पहले, उन्हें शमझाने के लिए नदी के उश्पार जाने के लिए कहता है और उनके हाथों में नाव के एकी पतवार को देता है, और वह नाव पर बेट जाता है और जब वह एक ही पतवार्षी नाव को बढ़ाता है तो वह नाव आगे नहीं बढ़ता बलकि वहीं पर गुमता रहता है तो वह पूछता है कि एक पतवार्षी नाव केशी बढ़े की तो माभवानी कहती है कि यहीं तो मैं तुम्हें समझाना चाहता हूँ कि जिस परकार एक पतवार शे नाव आगे नहीं पढ़ता उशी परकार जिवनकाल में शुक और दुख जिवन के दो पतवार हैं अगर शुक ही शुक हो तो जिवन का नाव आगे नहीं पढ़ता दोनों बारी-बारी शे चलानी पढ़ती है तभी किनारे पहुंचोगे क्यों या शमझे कि शुक दुख का ही एक रूप है शुक हो या दुख दोनों को एक शमाशी देखें ये दोनों लहरे हैं आती है और जाती है आप आनंद में रहेंगे या बाशुन कर उनके भक्त को जिवन का ग्यान हो गया और वहा खुसी से जूम उठे तो दोसों माभवानी का ग्यान अगर आपको अच्छा लगा हो शच्चा लगा हो तो दोसों वीडियो को एक प्यार आश्या लाइक जरू करें और इनके लिए कमेंट बॉक्स निक दें जै माभवानी तो आई दोसों से के शाल बात करते हैं कि आज रात्ते के 12 बज़ी शी आने वाली 365 दिनों तक म माभवानी आपकी राश्य पर जाने वाले हैं तो दोस्तों आपको कौन-कौन शी बड़ी खुशकबरी मिलने वाली है कौन-कौन शी बड़ी विच्चेश बातों के श्में आपको ध्यान रखना होगा आपका लव-लाइप स्वास्त केरियर और धन के शितिक रहेंगी इन् को बता दे कि आज रात्री के बारा बजे शे आप शिवी के कुंडली में बड़ा ही परवर्तन होने वाले हैं जिया दोस्तों हम आप शिवी को बता दे कि दोस्तों आज रात्री के बारा बजे शे आप शिवी के कुंडली में मालक्षमी नाम का शुभयोग का निर्मान यानि कि दोस्तों तीनों शुब्यों के कारण राज्यों का यश्मी निर्मान होने वाले हैं जिया दोस्तों और यह आईश्मान नाम का राज्यों का यह निर्मान करेंगी और दोस्तों यह शुक्षमर्दी नाम का भी राज्यों का निर्मान करने वाली है जिन के कारन दोसों आप्शिबी के एक इंडली में इनका परभाव आने वाले 355 दिनों तedar रहेगा मा भावाने के श्रिवाश्य आने वाले 355 दिनों में आपशिबी के जुनकाल में आपको बड़ी बड़ी खुशकपरी मिलने वाली है जियां दोसों आपशिवी को बता दें कि आपको अब वो खुशगवरी मिलने वाली है जिनें शुन कर आपशिवी को अपने कानों पर एकिन नहीं होगा जियां दोसों लेकिन वास्तों में ये घटना आपशिवी के इशाथ होकर ही रहेगा और इन्हें कोई रोक नहीं शक्ता है प्रण्दों दोस्वं हमने आपको पहले ही का है कि यह श्यमें आपको कुछ बातों को लेकर बिलकुल यह शावधान रहना होगा अनिता दोस्वं आप शिबिके कि यह कराई पर पाने फिर शक्ता है जिया दोस्वं शरक पर दोस्वं हम आप शिबिके कुछ महत्वन बात बता दें कि जो कि आपके जुनकाल में चल रहा है जिन से आप अनजान रहते हैं जिन दोस्वं आप जान कर भी उनसे अनजान रहते हैं जिन दोस्वं यह बात यह है कि दोस्वों आपने अपने जुनकाल में पिछले शमिशे कितने शारे मुशिवत और कितने शारे शमिश्याओं को देखते आ रहे हैं दोस्वों आप शिबी का जीवन दुश्टरों शे बहुत ही अलग है पर दोस्वों आप लोग वो कारी करते हैं जो लोग कोई दुश्रा व्यक्ति करनी शक्ता और दोस्वों वो भी आप धहरी के शाथ करते हैं इशार नहीं है कि दोस्वों आप किशी के कहने अपर करते हैं खुद ही करते हैं और धहरी के इशाद करते हैं जब तक आपको शुपलताई नहीं मिल जाती दोसों आप कारियों में लगे रहते हैं दोसों करमशे आप बहुती करमशिल इंसान हैं और मेहनत करने में भी आप किशी से पीछे नहीं रहते हैं जियां दोसों और यही कारण है कि इश्वर माभवानी आपके उपर बहुत यदा प्रेशन है और यहिश में जो गरहों की तती बनी है यह आपके कुंडली की धशा नहीं बलकि आप शिविक के जीवन की दिशा बदल देगी आप शिविक को आज रातरी के 12 बजी शे आने वा दोसों यह में आपको वो लाब मिलने वाले हैं जिया दोसों आप शिविक को बता दें कि यह में आप शिविक के जुनकाल में खुशियों की नई बाढ़ाने वाली है आज रातरी के 12 बज़ेश यह आप शिविक के जुनकाल में खुशियों की शेहनायां बजने वाली है ज फर्मा भवान या आप शिवी की राशी में हैं आप शिवी की कुंड़ी में बेराजमान है जिया दोस्व आप शिवी को बता दे कि यशनी की आप शिवी के जीवनकाल में आपको द्धन заптन जीड़ी परकार की शिमाशयों का लिदान देखने को मिले गा एक प्रकार्शे कहें धन से जुड़ी जो भी शमश्या है उन शबी से यसमी आपको मुक्ती मिलकर ही रहेगा चाहे कुछ भी हो जाए जिया दोस्तों आप शिवी को बता दें कि यसमी आप शिवी का जो पारिवरिक जिवन था पिछले कईश मेशे पारिवरिक जिवन में शमश्याई देखने को मिल रही है पारिवरिक जिवन आप शिवन आप शिवी का उतना श्वही नहीं चल रहा है जिसे कि आप सोच रही है कोई ना कोई आई दिन बिगन बदाएं आपकी पारविर्ग जीवन में आती ही रहती है जिनके करन आप शिवी का जो पारविर्ग जीवन है उनमें कई तरक की मुश्य बताती है कई तरक की खटास मन में हो जाती है और मन मुठाप के ही कारण आप शिवी की रिष्टों में ब बिल्कुल ही श्युगम और बिल्कुल ही शुद्धिर्णी हो गया है आप शिभी का पार्टनर आप शिभी के शातरहींगे आपकी भांट सोभी शमझेंगी जधूस हो आप जो भी बात कहना चाहते हैं कित कॉपरे बिल्कुल याप शॉमस अपने बातों को उवगत do होने वाले हैं जिया दोस्तों आप शिवी को बता दें कि आप यश में जो भी कारियों में अपना हाथ को बढ़ाएंगे वह कारी शफलता की और बढ़ेगा आप जहां भी जाएंगे वहां पर आपको मान शमान मिलने वाले हैं कार चितर में आप शिवी प्रप्रवाद का एक उचापद आप शिवी को मिलने वाले हैं। जिस भी छितर में आप कारी करते हैं, उन्हें आप शिवी का दर्जा यश्मी बढ़ने वाले हैं। जियां दोसों, हम आप शिवी को बदा दें कि शिवी जो है वे आपको अपने आँखों पर एकिन नहीं करने वाला शिमी होगा। कुछ इतनी बड़ी प्रशन सा आप शिवी को मिलने वाले हैं। कुछ इतनी बड़े शबलता आप शिवी के शामने हसमे आने वाले हैं। दोस्तों एक प्रकाशिक कहें कि शमय आपके लिए अत्यन्त लाब गारी शाविद होने वाले हैं। जिया दोस्तों हम आप शबी को बता दें कि यह शमय आप जिसबी छित में निवेश करने के उजना बना रहे हैं। उन पर अपने ध्यान को केंदर दखें। कहें भी निवे दादी कि शंतान की तरफशी आपको कोई बड़ी खुश्कबरी मिल सकता है। खुशियों का वातावन रहेगा। यश मे शंतान की तरफशे आप शिबी के जिवनकाल में एक नई सुप समचार भी देखने को मिल सकता है। उनके करिया शमंदी आपको कोई अच्छा लाब क मोकी मिल सकते हैं। नोकरी जो भी लोग करते हैं नोकरी शमंदीत कोई बड़ी खुश्कबरी आप शिबी को मिल सकती है। पढ़ाई से समधित कोई महदपुन खुश्कबरी भी आप शिबी को मिलने वाली है। जिया दोस्तों हम आप शिबी को बिदा दे कि यश मे आप श नया वाहन या फिर नया मकान खरदने के लिए श्मय बहुत ये अच्छा है। प्रॉप्टी आप खरेश रगते हैं। इसके शाथ हम आप शिवी को बता दें कि इनमें आप पेशा को निविश्ट करेंगे या फिर जहां भी आप प्रॉप्टी को खरदने वाले हैं उनमें आ की देवी मातालक्श्मी का आशिरवात पढ़ने वाला है जियांदोस्तों हमआप शिबी को बता दें कि यह ज пошँ कई शारे धुश्य दुश्मन है जिनका दुश पर भाव शिबी के जिवन काल में पढ़ने भी वाला है लेकिन दोस्तों उनके लिए आपको कुछ महत्पुन उपाई भी करना चाहिए जिने हम आगे आपको बताने वाले ही तो दोस्तों ध्यान से सुनिएगा इसके साथी हम आप शिवन को बता दें कि यश्मी आपके जिवन से जिटना भी शमभखो गरीब और जरतमनь लोगों की अवश्णी मदद किजएगा जिटना आप शेbir बने उतना ही एशान नहीं कि आपको बड़ा करना है जिए तोस्तों जिटना आप कर सकते हैं उतना अपने मदश्च किजएगा जे दोसों ये शिमें आपके काम का जो ज़नाबत तरीका है वे आपके लिए शपल रहेंगे और उनमें आपको शपलताओं की प्राप्ति होगी जे दोसों किशी के शाहर ये आप शिबी का शमाज में मान शमान भी बढ़ने वाले हैं जे दोसों कोई नए कारे आपके शुरू कर सकते हैं जिनमें आपको शपलता मिल सकती है और वही कारे के शाहर ये आप शिबी को समाज में इसमें बड़ा इज़त परतिष्टा बढ़ने वाली है जे दोसों पड़ाई शमाज में जोजगार है यो आवर जो भी अपने केरियर शमाज में कारे कर रहे हैं उन्हें अशमे कोई बड़ी खुशकवरी पराप्त हो शकती है एक बरकारश्यों कहें आपको बन चाही नोकरी मिल सकती है पड़ाई शमाज में शपल रहेगा और आ आगे तक लेकर जाएगा और शबलता हैं आप शबी की कदम सुमने वाली है बश आपको जो भी मुका मिलता है उन पर ध्यान दे जे दोसों और एक महरपून बात आप शबी को बता दें कि जो भी आप नए कारे कर रहे हैं किशी भी नए योजना बना रहे हैं तो दोसों उ उन बातों को अपने तकेश मित रखें जे दोसों अगर आप किशी के भी शामने इन बातों को जाहिर करेंगे और फिर किशी को भी इन्हें बताएंगे तो दोसों आप शबी को बता दें कि ये शिक्रेट उनके शाथ अगर गई तो आपका फैदा उट शकता है एक परकार कहें लोग आपको शी तरह यूज कर रहे हैं जिन्दगी में आपको अब श्मलना होगा और अपने महत्पुन बातों को अपने तकेश मित रखना होगा अन्यता दोसों आप शिबी को कोई दुश्रा व्यक्ति नुक्षान पहुँचा सकता है जे दोसों इसलिए जो भी कार तक फायदा भी उठाशकता है आपके इमोशन के शाद भी किल सकता है इसलिए जो भी दिल की बाते हैं आप उन्हें अपने अंदर ही रखना आपके लिए बहतर होगा इश्ग प्रांती हम आप शिबी को बिदा दें इश्मी अपने कुरूद पर आपको श्यम रखना होगा जिन दोसों अपने वानी पर आपको मज़ूता बना कर रखनी होगी आपको शिबलता जरूरी मिलने वाली है जिन दोसों आप शिबी को बिदा दें कि आपका गलत वैवार आपकी बनते-बनते काम को भी बेगार शकती है इसलिए यस में ये आपकी बड़ी कमजोरी रहने वाली है इसलिए आपको अपने वानी पर आपको थोड़ा अशा ध्यान दिकर रखना होगा कि कहीं गलत सब्द आपके मुशे ना निकले जिया दोस्तों यह आपके लिए बहुत ही आवश्यक है इसके शाती हम आप शिभी को बता दें कि यश्मी अगर आप किशी को पेशा द दे रहे हैं तो यह श्मी आपको बसना चाहिए नहीं तो दोस्तों आगे चल कर यह आपके लिए ही मुश्यवत के कारण बंड़ शकता है लेकिन दोस्तों आप शिभी को बता दें कि पेशा आपको कहीं भी फशाना है शोच समझकर ही फशाना है यह आपके अपने पेशे इ हम आप शिबी को बता दें कि यश में किशी भी घर के बड़े बज़ुरु व्यक्ति की अविहलना ना करें। उनके परती हमेशा शद वैवार रखें, शेवा का भाव रखें। इसी दोसों घर के जो भी बड़ी बज़ुरु है, दोसों उनका आशिरवाद आप शिबी को प्राप्त होगा और जो उनकाल में आप शिबी एक नए हे किर्देमान को अस्तापित करने वाले हैं। जो दोसों प्रेम शिमनों की अगर हम बात कर दें, तो दोसों जो भी लोग अविवाइत हैं, उनके लिए अनुकल रिस्ता आने की शमौना है, जिसे आप शिबी का मन काफी हद तक परशन रहेगा। जो दोसों उनके शाद तकरार करने की आपको कोई भी हद को नहीं चुना है। भी शर्ते आएंगे। जिसे दोसों शमे आपके लिए तरक्की के योग लाएंगे और अत्यन्त महत्पुन शमे होगा। जो लोग शरकारी नोकरी करते हैं यदि वद चोथे अस्थान पर जाना चाहते हैं तो आपको यश्मी काम्यावी मिलने वाली है। बश्रते आपको प्रयाश जारी रखना होगा। अनिता आपशिवी को कुछ नुक्षान देखने को मिल सकता है। जो भी लोग हैं, प्रांती हम आप शिवी को बता दें, कि शेहत को लेकर आपको ध्यान किंदेद करना होगा, यश में आपको गलत संगती का शाथ छोड़ना होगा, जिया दोसों हमने आपको पहले भी ये बात कई वीडियो में बताये हैं, कि गलत संगती के वज़ेशी आप अज़े महसूर हो सकती है, इसलिए आपको बदलते मुश्रम को लेकर थोड़ी शी शावधानी रखनी होगी, थोड़ा शवयाम और थोड़ा खान पान को लेकर आपको शावधानी बरतनी होगी, श्वास्त आपका बिल्कुल ही बहतर रहने वाला है, इसको प्रांती, दोस आपको कुछ महतुन बातों का ध्यान रखना बहुत यादा आवश्यक है, जिया दोस्तों हम आप शिवे को बता दें कि जब बेश शत्रू हमारे उपर परभावशिल होते हैं, तो कोई भी हत तक जा सकते हैं, जिया दोस्तों चाहिए वो हमारे उपर भूत छोड़ दे, को किन्तु उनके आजपास होने के एहसास कुछ ही लोगों को पता होता है, तर्म शास्तों के नुशार जिस जातक के गन कमजोर होते हैं, वे ही भूत प्रेत जैसी नकार्तमव उर्जा को महशुश कर सकते हैं, वश्यगरी इनके परभाव में भी आ जाते हैं, इसके अत्रित क कभी कभी शारिक रूपशे कमजोर व्यक्ति, बिमार व्यक्ति, मांश्य रूपशे, विक्रित व्यक्ति और गर्वति महिलाएं भी भूत प्रेत और उपरी बधाओं का ग्रिस्त में आ जाते हैं, जिन दोस्तों तो इन्सी आपको बचने के लिए क्या करना चाहिए, जिन किशी भी दिन आप इन्हें धारन कर लें, रोजाना रुद्राक्ष की पूचा करें, इसे दूप दीब दिखाएं और फिर ओम नमश्य शिवाय का मंत्र का 108 पार जाप करें, रुद्राक्ष धारन करने शे नकारत्मक शिक्तियां दूर हो जाती है, और जो शत्रु आपके उपर विप्रित बाधाई छोड़ती है, उन्चे आप शिवे को मुक्ति मिल जाता है, और जो शत्रु आपके उपर यह बाधाई चोड़ता है, उन्हें के उपर यह बाधाई जाकर लगता है, तो इस शावन की पावन महिने में आपको इन उपायों को अभशी करना है, ज् बूरी नकारत्म गेचती है वे शवीशे आपको मुक्ती मिलती है गहर में बरक्कत भी होती है जिया दोस्तों इश्कुपरांती हम आप शिवी को बता दें कि यश में आपको शनीवार और मंगलवार की दिन लोंग का एक महा उपाय को करना है जिया दोस्तों आप शिवी को बता दें कि रोज नहीं तो शनीवार और फिर मंगलवार को आप याद रखें यह उपाय जरूर कीजिएगा धनगी कमी नहीं रेगी रात्त्री को जब रशोई घर का काम खतम हो जाए तो रशोई घर में एक मिट्टी के दीपक में दो लोंग और एक कपूर की बट्टी चला दे जिया दोस्तों धन्शमता आप शिवी के घर में बने रहेगी और जो भी लोगे शिक्रियाएं करेंगे उनके जुनकाल में अन्नुपुर्णा देवी का भी वाश होगा जिया दोस्तों तो ये उपाई आपके लिए बहुत ही महत्पुन शाबित होगा दोस्तों आप इन्हें भूल कर भी मिश्मत केज़ेगा इन्हें ध्यान से रखिएगा जिया दोस्तों इश्कुप्रांती हम आप शिवी को एक और महत्पुन उपाई बताते हैं कि शमे शमे पर आपको भगवान शिवी के मंदिर जाना है जब आपका मन करी भगवान शिवी के मंदिर जाना है और वहाँ पर आपको बिलपत अर्पित करना है आपको भगवान श तुकडे को आपको अपने तक्या के निजी रखना है अपने जापर आप धन को रखते हैं वहाँ पर रखना है दोसों इनसे आप शिवी के जुनकाल में जो भी धन के शमश्या है वे शिवी शमापत होंगे शाते शात भगवान शिवा आप शिवी को कवजबन कर आपकी रख्चा करने वाले हैं तो दोस्वों ये शबश्य महाशक्ति शाली उपाय है इस सावन के पावर महिन में आप इस उन उपाय को कर लिजेगा और पिर आने वाले शमय में भी कर सकते हैं बहुती भागे शाली उपाय है दोस्वों आपको लाब दे कर जाएगा जे दोस्वों दोस्वों फिर मिलते हैं नई वीडियो में तब तक के लिए आप शिवी का धिन्यवाद आप शिवी का दिन शुब हो राने वाले तिन सो पेंशचट दिन मंगल मैं हो